एक पानी का जहाज कितना वजन उठा सकता है और कितनी स्पीड से ये चलता है, चलिए जानते हैं टेक्निकल facts के बारे में। समुद्र में तो कोई ट्रैफिक नहीं होता है, फिर भी पानी के जहाज की स्पीड इतनी कम क्यों होती है? पानी के जहाज की धीमी रफ्तार से चलते हैं। ये अपनी एक यात्रा कई हफ्तों या फिर महीनों में पूरी करते हैं। अब सवाल ये है कि समुद्र में किसी तरह का कोई ट्रैफिक नहीं होता है, फिर भी ये इतनी कम रफ्तार से क्यों चलते हैं? कार या बाइक को आप आसानी से सौ से दो सौ किलोमीटर की स्पीड से दौड़ा सकते हैं। हवाई जहाज़ का भी यही कहानी है। विशालकाय और भारी भरकम होने के बाद भी ये तीन सौ से लेकर नौ सौ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलता है। बात अगर पानी के जहाज़ की करें तो इनकी स्पीड काफ़ी कम होती है। इन्हें अपनी एक यात्रा पूरी करने में महीनों का समय लग जाता है। आखिर ऐसा क्यों है कि इनकी रफ्तार इतनी कम रहती है, जबकि समुद्र में तो किसी तरह का कोई ट्रैफिक भी नहीं होता है? चलिए जानते हैं डिटेल से। दरअसल इसके पीछे आर पी एम और टॉर्क का खेल है। सरल भाषा में कहें तो आर पी एम का मतलब होता है स्पीड और टॉर्क का मतलब है ताकत से। अगर आप इंजन से अधिक स्पीड चाहते हैं तो उसकी वजन उठाने की क्षमता कम हो जाएगी। कार और वाहन में अच्छे आर पी एम का इंजन लगाया जाता है। कार से लेकर बस आदि का इंजन दो हज़ार से चार हज़ार आर पी एम पर सेट होता है, क्योंकि उन्हें ज़्यादा वजन नहीं उठाना होता है। रेल का इंजन अधिकतम एक हज़ार आर पी एम पर सेट होता है, जबकि पानी के जहाज़ का इंजन सौ आर पी एम के हिसाब से डिजाइन किया जाता है। ऐसा इसलिए ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा वजन उठा सके। इसके अलावा पानी के जहाज़ बहुत बड़े और भारी भरकम होते हैं। पानी का एक सघन माध्यम है जिसमें चलने के लिए उन्हें काफ़ी ज़्यादा ताकत की ज़रूरत होती है। ऐसे में उनकी रफ्तार कम होती है, क्योंकि ज़्यादा पावर पानी को काटते हुए आगे बढ़ने में खर्च होती है।